हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर। और आज के सेशन में हम क्लास 11th के मैथ्स को और आगे बढ़ाएंगे और इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम क्लास 11th के मैथ्स के चैप्टर नंबर 3 यानी कि जो आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसका जो exercise 3.1 है उसका कंप्लीट सोल्यूशन देखने वाले हैं। यानी कि इस वीडियो के अंदर आपको जितने भी क्वेश्चन exercise 3.1 में है उन सभी के डिटेल्ड सॉल्यूशंस मिलेंगे, है ना। हर सब हर स्टेप आपको मिलेगा, कहीं पे कुछ भी एरर आपको नहीं मिलेगा। बाकी अगर आपने अभी तक पुराने वीडियोस इस चैप्टर के नहीं देखे हैं या क्लास 11th के नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाइए, उस पर आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करिए, आपके सामने प्लेलिस्ट खुल जाएगी, उसमें जो भी वीडियोस आपने नहीं देखे हैं उन वीडियोस को आप जरूर देख के आइएगा। और बाकी ये बात तो आप जानते हैं कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है। तो चलिए अब सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन से क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। डेफिनेटली exercise 3.1 के क्वेश्चन है और ये है आपके पास सबसे पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन कहता है find the radian measures corresponding to the following degree measure. आपको कुछ एंगल्स दिए गए हैं डिग्री में, आपको इन डिग्री वाले एंगल्स को कन्वर्ट करना है किसमें, रेडियन में। तो सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट कैसे करते हैं। तो जब भी आपको एंगल डिग्री में दिया जाए तो डिग्री को कन्वर्ट अगर आपको करना है रेडियन में तो हमेशा इस बात को याद रखिएगा कि आपको मल्टीप्लाई करना पड़ता है पाई अपॉन 180 का। किसका मल्टीप्लाई करना पड़ता है? पाई अपॉन 180 का। तो इसी चीज को हम फॉलो करेंगे। जैसे कि यहां पे पहला एंगल है 25 डिग्री, तो 25 डिग्री को अगर रेडियन में कन्वर्ट करना है तो यहां पे हमने रख दिया पाई, यहां पे हमने रख दिया 180। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। जैसे कि 5 5 ज़ा 25 होता है, 5 3 ज़ा 15 होता है 60, 5 6 5 3 ज़ा 15, 5 6 ज़ा 36, 5 6 ज़ा 30। तो यहां पे आपके पास आंसर आ जाएगा 5 पाई बाय 36, इतना आंसर आपको आ गया और ये रेडियन में कन्वर्ट हो गया। बस रेडियन में जो है हमेशा आप पाई में आंसर्स लिखते हैं, इसके आगे सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। तो सिंपल क्वेश्चन था, सिंपली हमने कर दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ये कहता है कि एंगल है माइनस फोर्टी सेवन डिग्री थर्टी मिनट। तो देखो माइनस फोर्टी, माइनस को बाहर रख दो अभी, ठीक है, टेंशन मत लो। ये 47 डिग्री 30 मिनट्स हम लिखेंगे। मिनट्स को आपको डिग्रीज में कन्वर्ट करना है, पूरी दुनिया जानती है। अच्छा इसको ऐसे लिखो, माइनस फोर्टी सेवन डिग्री थर्टी मिनट्स को आप ऐसे लिख दीजिए प्लस थर्टी मिनट, तो आप ऐसे सरलता से लिखेंगे। ये डिग्री तो डिग्री रहेगा क्योंकि आप इसको कन्वर्ट किस में करना चाहते हैं, आप इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं रेडियन में, तो पहले इसको कंप्लीट डिग्री में कन्वर्ट करो। तो 30 मिनट को अगर आप डिग्री में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप 30 को किससे डिवाइड करेंगे, आप 60 से डिवाइड करेंगे, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वो डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा। चलो इसके बाद 30 डिग्री अपॉन 60, इसको सॉल्व करोगे ये 47 रहेगा। 30 अपॉन 60 कितना होता है, 1/2 होता है। यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं। जब आप एलसीएम लेंगे डिनोमिनेटर 2 बनेगा, 47 इंटू टू, फोर्टी टू ज़ा एट्टी और ये, ये बन जाएगा 94, 94 डिग्री प्लस 1 डिग्री अपॉन 2। इसको ऐड करोगे तो 95 डिग्री अपॉन 2 आपके पास मिलेगा। अब ये तो डिग्रीज में है, इसको किसमें कन्वर्ट करना है अपने को, रेडियन में। तो रेडियन में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप सभी जानते हैं पाई बाय 180 से आप मल्टीप्लाई कर देंगे। इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये किससे डिवाइड होगा वो देखना पड़ेगा हमें। सबसे पहले 95 है, नीचे 180 है, 5 से कैंसिल करते हैं, ये बनेगा फाइव, अ, थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव होगा, एक बार कर लेते हैं, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन सिक्सटी, हाँ ये थर्टी सिक्स डिग्रीज यहाँ पे हो जाएगा। जबकि आप ऊपर कैंसिल करोगे तो 19 से कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनल आंसर जो है आपके पास आएगा माइनस नाइनटीन पाई और नीचे थर्टी सिक्स टू ज़ा कितना, सेवेंटी टू डिग्रीज बनेगा। तो आपके पास रेडियन में आंसर बन चुका है minus nineteen pi upon seventy two. तो आसान क्वेश्चन था, बस मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करके सॉल्व करना था, आंसर आ चुका है minus nineteen pi by seventy two. इतना आपने कर लिया, आपका क्वेश्चन क्या हुआ, खत्म हो गया। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद आ जाते हैं हम किस पे, थर्ड क्वेश्चन पे। पे थर्ड क्वेश्चन में जो एंगल है वो गिवन है 242 डिग्री, 240 डिग्री। अगर रेडियन में कन्वर्ट करना है तो वापस से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पाई इंटू वन एटी से, कैंसिल हो जाएगा। 60 टाइम्स ऑफ 4 240 होता है, 60 टाइम्स ऑफ 3 180 होता है, यानी कि आंसर बन चुका है 4 पाई बाई 3 और यूनिट रेडियन की है। हो गया खत्म, सिंपल क्वेश्चन। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फोर्थ वाला। फोर्थ वाले में यहाँ पे आपको एंगल गिवन है 520 डिग्री, आपको रेडियन में कन्वर्ट करना है, आप मल्टीप्लाई कर दो पाई अपॉन 180 से। तो कुछ चीजें कैंसिल कर सकते हैं क्या, चलो सिंपली देखते हैं। पहले तो 0 और 0 को कैंसिल कर दो, बचता है आपके पास 52 पाई अपॉन 18। अब क्या कैंसिल कर सकते हो आप, इसको 2 से कैंसिल कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ये 26 हो जाएगा और ये 2 नाइन ज़ा 18 हो जाएगा। इसको फर्दर आप और कैंसिल नहीं कर सकते हैं, तो आंसर आ जाएगा 26 पाई अपॉन 19, क्योंकि रेडियन में कन्वर्ट किया है तो यहाँ पे आप सी की जो वैल्यू, सी जो है सिंबल आप लगा सकते हैं। तो आंसर रेडियन में आ चुका है 26 pi upon 9 and the question is solve. चलिए बढ़िया, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन अपन ने और सॉल्व कर लिया। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये सवाल करने के बाद अगले क्वेश्चन में आपको रेडियन में एंगल गिवन है और उनको कन्वर्ट आपको डिग्री में करना है, और यहाँ पे पाई की वैल्यू आपको दी गई है 22/7। चलो एक एक करके देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, पहले क्वेश्चन में जो एंगल आपको गिवन है रेडियन में गिवन है 11/16। ये बात याद रखना, जब वो रेडियन में देते हैं तो ऊपर कोई भी सिंबल वो कभी-कभार नहीं लगाते हैं। इनफैक्ट 99.9% टाइम्स में आप ऊपर सिंबल सी नहीं देखेंगे, आपको क्वेश्चन पढ़ के अज्यूम कर लेना है, मान लेना है कि वो रेडियन में ही है। अब हमें इसको डिग्री में कन्वर्ट करना है, तो रेडियन से डिग्री में जाने के लिए हम मल्टीप्लाई करते हैं 180 डिग्री अपॉन पाई से। किससे मल्टीप्लाई करते हैं? 180 डिग्री अपॉन पाई से। अब पाई की वैल्यू तो उन्होंने दी है 22/7, तो उसको प्लेस कर देंगे हम। ये हो जाएगा आपके पास 11 अपॉन 16, पाई की वैल्यू आप रखोगे वो 22 अपॉन 7, तो यहाँ पे आपने 22 अपॉन 7 रख दिया। इसको फर्दर आप सॉल्व करोगे तो क्या होगा, देखो नीचे वाली चीज रेसिप्रोकल हो जाएगी, तो ये 11 अपॉन 16 रहेगा, यहाँ पे 180 रहेगा, यहाँ पे नीचे 22 रहेगा, पर ये 7 जो है आपका ऊपर चला गया। 11 को कैंसिल कर दो, 11 वन ज़ा 11, 11 टू ज़ा 22।
ठीक है, फोर टाइम्स ऑफ फोर सिक्सटीन और ये आपको ऊपर मिल जाएगा 45। बस अब इतना ही कैंसिल अपन कर सकते थे। क्या क्या चीजें बची, ऊपर अपने पास बचता है 45 मल्टीप्लाइडेड बाय 7, जबकि नीचे बनता है 4 इंटू टू आपके पास 8। अब 45 इंटू सेवन आपको करना पड़ेगा, चलो मल्टीप्लाई कर लेते हैं 45 और 7 को। ये आपके पास 45 है, ये आपके पास 7 है, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव का फाइव, थ्री चला गया ऊपर, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट प्लस थ्री थर्टी वन, तो आपके पास कितना बचा, आपके पास 315 बना। तो ये हो चुका है आपके पास कितना, ये हो चुका है 315 डिवाइडेड बाय 8, और ये चीज किसमें है, ये चीज डिग्रीज में है। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो हमारे पास एंगल कितना है, हमारे पास एंगल है 315 अपॉन एट डिग्रीज। देखो डिग्री में जब एंगल ऐसा है यानी कि यहां पे रुकना नहीं है, इसको फर्दर कन्वर्ट करना है। कैसे, तो देखिए, तो हम यहां पे एंगल लिखेंगे, कितना है हमारे पास एंगल, हमारे पास एंगल है 315 अपॉन एट का क्या है, डिग्री है ना, हाँ 315 अपॉन एट का डिग्री है। तो इसको पहले आप डिवाइड करके मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए आप 8 से डिवाइड करोगे किसको, 315 को। तो एट फोर जा, नहीं एट थ्री जा करोगे तो ज्यादा बेटर है, ज्यादा क्या वही कर सकते हैं, एट थ्री जा होता है 24, 31 में से 24 घटाओगे आपको 7 मिलेगा, ये 5 जो है नीचे आ जाएगा, एट नाइन जा होता है 72, तो 75 में से 72 घटाओगे आपको यहाँ पे नीचे 3 मिलेगा। यानी कि मिक्स फ्रैक्शन में जब आप इसको कन्वर्ट करोगे तो आप इसको लिख सकते हो कि जब हमने 8 से डिवाइड किया तो यहाँ पे है क्वेश्चन 39 बचा, जबकि रिमाइंडर 3 बचा, और ये चीज डिग्री में है। इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो तो आप लिखोगे कि ये 39 डिग्री और यहाँ पे जो है आपके पास थ्री बाई एट डिग्री बचता है। अब ये जो थ्री बाई एट डिग्री है इसको हम मिनट में कन्वर्ट करेंगे। कैसे मिनट में कन्वर्ट करेंगे, तो थ्री बाई एट को अगर आप मिनट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप यहां पे 60 का मल्टीप्लाई कर दो। जैसे ही आपने 60 का मल्टीप्लाई किया ये मिनट में कन्वर्ट हो गया। इसको और सॉल्व कर सकते हैं हम, फोर टू जा एट और ये फोर टाइम्स ऑफ फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 39 डिग्री, जबकि ये हो जाएगा forty five upon two minutes. बहुत अच्छी बात है। अब forty five upon two minutes को भी फर्दर मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो, चलो करते हैं। तो ये बन गया 39 डिग्री, 45 अपॉन टू को जब आप मिनट्स में कन्वर्ट करोगे तो ये हो जाएगा 2 से डिवाइड करोगे तो आई थिंक ये 22 बचेगा, जबकि ऊपर 4 बचेगा और ये मिनट में है। वापस इसको दो पार्ट्स में आप डिवाइड कर सकते हो, ये बनेगा आपके पास 22 मिनट और जबकि वन बाई टू जो है उसको ऐसे ऐड करके लिख दो वन बाई टू मिनट। अब वन बाई टू मिनट को सेकंड में कन्वर्ट कर लो तो ये तो 39 डिग्री है, ये आपके पास 22 मिनट है, और इसको अगर सेकंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं आप 60 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये सेकंड में जो है कन्वर्ट हो जाएगा। आप इसको सॉल्व करोगे तो ये 39 degree, sorry for this mistake, it is in minutes, this is 39 degree, this is 22 minute, और यहां पे जब आप 60 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये 30 बचेगा, तो आंसर बचेगा आपके पास 30 सेकंड। तो फाइनल आंसर क्या होगा, फाइनल आंसर होगा 39 डिग्री 22 मिनट और यहां पे आ जाएगा आपके पास 30 सेकंड। ये आपके पास फाइनल आंसर बन चुका है। तो क्वेश्चन भले ही आपने यहां पे कन्वर्ट किया था, पर यहां से यहां तक पहुंचने के बाद ही आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे।
इसका जरूरत लगता है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लगे तो वीडियो पॉज करके आप कॉपी में लिख लीजिए, इस चीज को भी लिख लीजिए और यहाँ पे आके आप इस चीज को भी जो है लिख लीजिए, ठीक है। चलो अच्छी बात है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हमारे पास जो एंगल है वो माइनस फोर है, ये भी रेडियंस में गिवन है। चलो सॉल्व करते हैं। तो माइनस फोर क्या है, रेडियन है। अगर आप इसको डिग्री में कन्वर्ट करना चाहते हैं यानी कि आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 180 डिग्री अपॉन पाई से। जब मल्टीप्लाई करोगे तो पाई की वैल्यू आप यहाँ पे रखोगे, कितने रखोगे पाई की वैल्यू, पाई की वैल्यू आप रखोगे 22 बाई सेवन। अब इसको फर्दर सॉल्व करोगे, 7 ऊपर चला जाएगा, ये बन जाएगा minus four multiplied by one eighty degree divided by twenty two multiplied by seven. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, कैसे, 2 से कैंसिल कर सकते हैं, ये 11 टाइम्स हो जाएगा और ये आपके पास 2 टाइम्स हो जाएगा, बस इतना ही कैंसिल कर सकते हैं। तो फाइनली क्या चीजें बची आपके पास, न्यूमरेटर में बचता है minus two multiplied by one eighty और यहां पे बचता है आपके पास 7, डिनोमिनेटर में है आपके पास 11। मल्टीप्लाई कर दो चीजों को ऊपर, तो माइनस टू इंटू वन एट्टी आपके पास कितना होगा, या फिर इसको ऐसा भी देख सकते हो टू सेवन जा आपके पास 14 होगा, तो minus fourteen multiplied by one eighty divided by eleven. तो फोर्टीन इंटू एटीन कर लो, क्योंकि जीरो तो अपन लास्ट में ऐड कर देंगे। ये 18 है, ये आपके पास 14 है। फोर एट जा थर्टी टू का टू, थ्री चला गया ऊपर, फोर वन जा फोर प्लस थ्री सेवन, वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे 18 आएगा, ऐड कर दो टू, एट प्लस सेवन फिफ्टीन का फाइव, वन चला गया ऊपर, वन प्लस वन टू। तो आंसर कितना बना, आंसर बना 252, जो कि काफी ऑब्वियस था, ठीक है। एटीन टेन जा वन एटी होता है, एटीन फोर जा आपके पास आई थिंक 72 होता है, तो वन एटी प्लस सेवन, हाँ सही है, कहीं कोई इशू नहीं है, ठीक है भाई। तो ये हो गया अपने पास माइनस टू फाइव टू, ये जीरो को लगाना भूलना मत, minus two five two zero upon eleven. पर वापस से आप आंसर ऐसे तो लिख नहीं सकते, आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा फर्दर। चलो आ जाए सॉल्व करते हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना पड़ेगा ना, तो चलो कन्वर्ट करते हैं। मिक्स फ्रैक्शन में किसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, 2520 को 11 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये 11 है और यहां पे हमारे पास क्या है, इसको थोड़ा सा नीचे लिख लो वरना जगह कम पड़ जाएगी। ये हमारे पास 11 है और यहां पे हमारे पास अंदर 2520 है। 11 टू जा होता है 22, तो 25 में से 22 घटाओगे 3 बचेगा, ये 2 नीचे आया। 11 टू जा होता है 22, तो वापस से घटाओगे 10 बचेगा, ये 0 जो है नीचे आ गया। 11 नाइन जा होता है 99, सब्सट्रैक्ट करोगे आपके पास 1 बचेगा। यानी कि मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने से यहां पे आपके पास बनता है, यहां पे डिवाइड तो आपने 11 से किया है, क्वेश्चन आपके पास 229 आया है, रिमाइंडर आपके पास जो है 1 आया है, ये कुछ ऐसा बना। अब इसको दो पार्ट्स में हम कर देंगे जैसा हम करते आए हैं, तो ये बनेगा माइनस का ये 229 डिग्री बनेगा, जबकि ये बनेगा 1/11 डिग्री। अब देखो वन अपॉन इलेवन डिग्री में तो बात बनेगी नहीं, उसको हमें मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो अगर वन अपॉन इलेवन डिग्री को आप मिनट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप उसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए 60, ये हमने 60 मल्टीप्लाई कर दिया और आंसर मिनट में आ गया।
अब 60 अपॉन 11 बन जाएगा तो हम इसको लिख देंगे कि ये 229 डिग्री है और यहाँ पे जो है हमारे पास 60 अपॉन 11 का क्या है, मिनट है। पर जैसा कि आप जानते हो 60 अपॉन 11 मिनट भी काम नहीं बनेगा, उसको और फर्दर हम सॉल्व करेंगे कैसे, तो यहाँ पे आ जाइए। तो हम सबसे पहले लिख देते हैं एंगल कितना बना है, माइनस है, यहाँ पे 229 डिग्री है और यहाँ पे हमारे पास 60 अपॉन 11 का क्या है, मिनट है। तो 60 अपॉन 11 मिनट को क्या करो, कन्वर्ट करो। आप किसमें कन्वर्ट करो, आ, पहले तो उसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो। तो जब मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे तो मैं डायरेक्ट आंसर लिख देता हूं, इस बार डिवीजन की जरूरत नहीं है। ये 11 होगा, ये 55 होगा और यहाँ पे 5 जो है रिमाइंडर बचेगा। इस तरीके से हम लिख सकते हैं। वापस से इसको दो पार्ट्स में लिख दो तो ये तो 229 चलता चला आ रहा है, ये बनेगा 5 फाइव मिनट और यहाँ पे बनेगा 5 अपॉन इलेवन मिनट। लो ये चीज अब फ्रैक्शन में आ गई, उसको अब कन्वर्ट करना पड़ेगा सेकेंड्स में। तो मिनट में तो अपन आ ही चुके हैं और अगर अपन सेकेंड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वापस से आप 60 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि यहाँ पे 5 अपॉन इलेवन मल्टीप्लाइडेड बाय 60 हो गया और यूनिट जो है आपके पास सेकेंड आ चुका है। इसको सॉल्व करते हैं तो ये बनेगा कितना, ये बनेगा 229 डिग्री, यहाँ पे आपके पास 5 मिनट है, 5 इंटू सिक्सटी ये हो जाएगा आपके पास 300 अपॉन 11 और यूनिट किसकी है, यूनिट जो है आपके पास सेकेंड की है। तो 300 को 11 से करना है डिवाइड, तो ये रहा बाहर में आपके पास 11 और डिवाइड करना है आपको 300 से, तो 300 को 11 टू जा करोगे 22, तो 300 में 30 में से 22 घटाओगे 8 बचेगा, यहाँ पे 0 आ चुका है, 11 और इसको कर दो 11 सेवन जा 77, तो 80 में से 77 घटाओगे आपको 3 बचेगा। इसको थोड़ा और फर्दर करना है दो प्लेसेस तक, एक पॉइंट लगा देते हैं यहाँ पे, यहाँ पे 0 आ गया, वापस से 11 टू जा 22, तो सब्सट्रैक्ट करोगे 8 बचेगा, आ, वापस से क्या बचा 0 बचा यहाँ पे, तो 11 सेवन जा, यानी कि आपके पास 27.7, 27.27 बचेगा। अच्छा, इसको मिक्स फ्रैक्शन में मत करना, हमेशा डेसिमल में करना, ठीक है। तो आपके पास जो फाइनल आंसर यहाँ पे बचेगा वो क्या है, यहाँ पे है, यहाँ पे तो 229 डिग्री है, साथ में यहाँ पे 5 का क्या है, मिनट है, और यहाँ पे अगर आपने इसको सॉल्व किया है तो आपके पास आया है 27.27 क्या सेकेंड्स। ये है फाइनल आंसर। सबको ऐड करके लिखेंगे, साथ में प्लस साइन की जरूरत नहीं रहती, तो इसको लिखेंगे 229 डिग्री 5 सेकेंड और यहाँ पे कितना है 27.27, 5 मिनट 27.2 सेकेंड सेकेंड। बस इस माइनस को ऐसे ही रहने देना, आपका आंसर आ गया। चाहो तो करली ब्रेसेस को हटा दोगे तो और अच्छा दिखने लगेगा वो, तो आप इस तरीके से भी आंसर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन खत्म होता है। I hope आपको सारे स्टेप्स अच्छे से समझ में आ चुके हैं, ये वाले भी सारे स्टेप है ना, तो इसको भी हटा देते हैं और ये वाले भी सारे स्टेप आपको समझ में आ चुके हैं। चलिए, तो इस क्वेश्चन को करने के बाद बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन जो है उसमें थोड़ी सी सिंपल चीजें हैं। जो एंगल आपको दिया गया है वो 5 पाई बाई 3 रेडियंस दिया गया है। हम तो जानते हैं डिग्री में कन्वर्ट करना है तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे 180 डिग्री अपॉन पाई से। अब देखो यहाँ पे जो पाई और पाई है वो कैंसिल हो गया, इनफैक्ट थ्री वन जा थ्री और ये 60 हो गया, तो अपने पास बचा कितना, अपने पास बचा 5 और यहाँ पे बचा 60, तो 5 इंटू सिक्सटी होता है आपके पास 300। तो एंगल जो है आपके पास कितना बचा, एंगल आपके पास 300 डिग्री बचता है। चलिए अभी लास्ट पार्ट को सॉल्व कर लेते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये। लास्ट पार्ट में जो एंगल है वो एंगल आपको गिवन है सेवन पाई बाय सिक्स। तो वापस से अगर डिग्रीज में कन्वर्ट करना है तो 180 डिग्री अपॉन पाई से आप डिवाइड करेंगे। यहाँ पे पाई और इस पाई को आप कैंसिल कर देंगे, ये सिक्स वन ज़ा सिक्स और ये बचेगा आपके पास थर्टी, यानी कि यहाँ पे बचता है सेवन मल्टीप्लाइडेड बाय थर्टी डिग्रीज, जो कि आंसर आपको देगा टू हंड्रेड टेन डिग्रीज। ये फाइनल आंसर आपके पास बन गया। सिंपल क्वेश्चन, सिंपल सोल्यूशन। चलिए तो इस क्वेश्चन के बाद बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन जो है अपने पास कुछ ये है, तो ये वर्ड प्रॉब्लम बेस्ड है। तो वर्ड प्रॉब्लम कहता है कि एक व्हील है makes three seventy, three sixty revolutions in one minute, through how many radians does it turn in one second. Question बहुत सिंपल है। क्वेश्चन ये कहता है कि एक मिनट में कितने रिवॉल्यूशंस आपका व्हील घूमता है। तो एक मिनट में जो व्हील, व्हील रिवॉल्यूशंस घूमता है वो थ्री सिक्सटी रिवॉल्यूशंस हैं। एक मिनट का मतलब होता है सिक्सटी सेकेंड, यानी कि सिक्सटी सेकेंड में जो नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस हैं वो थ्री सिक्सटी रेवोल्यूशन है। यानी कि एक सेकेंड में कितने रेवोल्यूशन होंगे, एक सेकेंड में थ्री सिक्सटी अपॉन सिक्सटी रेवोल्यूशंस होंगे। थ्री सिक्सटी अपॉन सिक्सटी का मतलब क्या होता है, थ्री सिक्सटी अपॉन सिक्सटी का मतलब होता है कि आपके पास सिक्स रेवोल्यूशंस होंगे। अब ध्यान से सुनिए, आप ये इंफॉर्मेशन तो आपको होगी कि एक रेवोल्यूशन में कितना रेडियंस घूमता है आपका व्हील। आपका एक रेवोल्यूशन में बेसिकली टू पाई रेडियंस घूमता है, इतना इंफॉर्मेशन तो होगा। तो अभी सिक्स रेवोल्यूशंस में निकालना है, बेसिकली वन सेकेंड में निकालना है, पर वन सेकेंड में आपके पास छह रेवोल्यूशन होते हैं और एक रेवोल्यूशन में छह पाई होता है, तो वन सेकेंड में सिक्स इंटू टू पाई आपके पास आंसर होगा। इसको सॉल्व करोगे तो एक सेकेंड में बेसिकली आपके पास ट्वेल्व पाई रेडियंस जो है आपके व्हील का रेवोल्यूशन है। इतना आप लिख दोगे, क्वेश्चन खत्म हो गए। चलो तो ये क्वेश्चन खत्म करने के बाद अपन अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं और अगला क्वेश्चन अपने पास ये है। इस क्वेश्चन में क्वेश्चन कहता है find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle of radius 100 centimetre by an arc of length 22 centimetre. तो बेसिकली आपके पास एक सर्कल है। क्या है आपके पास? एक सर्कल है। इस सर्कल में आपका जो रेडियस है वो 100 सेंटीमीटर है। रेडियस कितना है आपके पास? 100 सेंटीमीटर है, ठीक है। और यहाँ पे जो लेंथ ऑफ आर्क है वो आपके पास कितना है? वो आपके पास 22 सेंटीमीटर है। और आपको एंगल निकालना है किसमें? आपको एंगल निकालना है ये थीटा डिग्री में। तो एंगल डायरेक्ट डिग्री में तो निकलेगा नहीं, पहले रेडियन में निकलेगा। हम जानते हैं कि हमारा जो एंगल होता है वो होता है length of arc upon radius, है ना। तो यहाँ पे लेंथ ऑफ आर्क कितना गिवन है? लेंथ ऑफ आर्क गिवन है आपके पास 22 सेंटीमीटर। अच्छा, रेडियस कितना गिवन है? रेडियस आपके पास 100 है। तो ये एंगल आ गया आपका रेडियन में 22 बाय 22 बाय 100 रेडियंस। अब इसको डिग्री में कैसे कन्वर्ट करोगे? तो डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए बेसिकली आप जानते हैं कि सिंपल इंफॉर्मेशन होता है कि आप मल्टीप्लाई कर दीजिए 180 अपॉन पाई से। तो यहाँ पे 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर दिया, पर पाई की वैल्यू पुट करनी पड़ेगी 22 बाई 7। तो चलो सॉल्व करते हैं। तो जैसे ही पुट करोगे पाई की वैल्यू 22 अपॉन 7, ये होगा 22 अपॉन 100 मल्टीप्लाइडेड बाय 180 और पाई की जगह आपने डाला है 22 अपॉन सेवन। इसको फर्दर आप सॉल्व करोगे तो थीटा की वैल्यू कितनी होगी, ये है 22, ये है अपॉन 100, ये है आपके पास 180, नीचे आपके पास 22 है और 7 जो है आपके पास ऊपर चला गया। 22 और 22 को आपने कैंसिल कर दिया, यहाँ पे 0 और 0 कैंसिल हो गया, टू फाइव ज़ा टेन, टू नाइन ज़ा एटीन, तो बचता है आपके पास थीटा कितना, नाइन इंटू सेवन अपॉन फाइव और यूनिट क्या है डिग्री की। तो नाइन सेवन ज़ा कितना होता है, 63 होता है, तो ये बना आपके पास 63 डिग्री अपॉन 5। अब 63 को क्या करोगे, आप 5 से डिवाइड करोगे, तो 63 को 5 से डिवाइड भी कर सकते हो, चाहो तो दूसरे तरीके भी अपना सकते हो, मिक्स फ्रैक्शन वाले भी। चलो आ जाओ करते हैं। तो रेडियन डिग्रीज में एंगल जो है अपने पास है 63 अपॉन 5 डिग्री। देखो कैसे सॉल्व करेंगे, तो 63 अपॉन 5 का मतलब होता है 5, 12 5 से 60 और यहाँ पे आपका 3 आएगा, तो इस तरीके से आप लिख दोगे। अच्छा, इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, हो जाएगा 12 डिग्री, ये हो जाएगा आपके पास 3 अपॉन 5 डिग्री। अब 3 अपॉन 5 डिग्री को कैसे सॉल्व करोगे, तो 3 अपॉन 5 डिग्री को सॉल्व करने के लिए आप यहाँ पे 60 मल्टीप्लाई कर दोगे तो कन्वर्ट हो जाएगा मिनट्स में। यहाँ पे फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ट्वेल्व ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व थ्री ज़ा आपके पास होता है 36, तो जो एंगल है वो बन चुका है 12 डिग्री और यहाँ पे बन चुका है 36 मिनट। अब इसको फर्दर सॉल्व करोगे या फिर आंसर लिखोगे तो आप आंसर लिखोगे 12 degree 36 minute, this is your final answer. Question आपका खत्म हो गया। चलिए लेना है स्क्रीनशॉट, तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले तो, और इसके बाद यहाँ पे आके आप इस चीज का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बहुत बढ़िया। चलो तो इस क्वेश्चन को खत्म करने के बाद अपने पास क्वेश्चन नंबर 4 था, हम आ सकते हैं अगले क्वेश्चन पे जो कि है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 कहता है कि in a circle of diameter 40 centimetre the length of the chord is 20 centimetre, find the length of minor arc of the chord. देखो तो हम एक सर्कल बनाते हैं, इस सर्कल में हमें डायमीटर गिवन है 40 सेंटीमीटर, तो हम इस सर्कल का डायमीटर बना देते हैं। ये सेंटर हो गया, ये डायमीटर हमारे पास कितना है 40 सेंटीमीटर गिवन है। हमें लेंथ ऑफ कॉर्ड, अ, गिवन है 20 सेंटीमीटर, तो अभी कॉर्ड बना लो कहीं पे, मान लो आपने कॉर्ड बना लिया, लेंथ कितना है इस कॉर्ड का, इस कॉर्ड का जो लेंथ आपको गिवन है वो गिवन है आपको 20 सेंटीमीटर। आपको फाइंड करना है minor arc of the chord. तो अगर यहाँ पे आप इस कॉर्ड का आर्क देखोगे तो ये होता है बेसिकली इस कॉर्ड का माइनर का आर्क, तो आपको इस माइनर आर्क का जो है लेंथ कैलकुलेट करना है। क्वेश्चन सिंपल है, पहले तो थोड़ा अपन बात कर लेते हैं कि कैसे क्या चीजें गिवन है। जैसे कि हमें गिवन है कि डायामीटर है 40 सेंटीमीटर, तो लिख दो कि हमारा जो डायामीटर है वो हमारे पास 40 सेंटीमीटर है, यानी कि हम यहां से रेडियस निकाल सकते हैं कि हमारे पास जो रेडियस होगा वो डायमीटर का आधा होगा। तो रेडियस को डिनोट पहले किससे करना चाहते हो, रेडियस को स्मॉल are से डिनोट कर दो और 40 अपॉन 2 करोगे तो रेडियस आपके पास आ जाएगा 20 सेंटीमीटर। अच्छी बात है, रेडियस अपने पास 20 सेंटीमीटर आ गया। अच्छा, हमें लेंथ ऑफ कॉर्ड गिवन है तो लिख दो, हमें ये आर्क नहीं गिवन है, कॉर्ड की लेंथ गिवन है, तो हम यहां पे लिख देते हैं कि length of chord is equal to 20 centimetre.
लेंथ ऑफ कॉर्ड जो है हमारे पास कितना है, वो हमारे पास 20 सेंटीमीटर है। अच्छी बात है। अब देखिए रेडियस कितना आ चुका है, 20 सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पे अगर इसको और इसको रेडियस से ज्वाइन करते हैं तो रेडियस है अपने पास 20 सेंटीमीटर, ये भी है 20 सेंटीमीटर, यानी कि ये कितना है, देखो ये भी कितना निकलेगा, ये तो अपने को गिवन ही है ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर। अगर ये आपके पास सेंटर है, या आपके पास पॉइंट ए है, या आपके पास पॉइंट बी है, अपन ने पॉइंट्स का नाम दे दिया, तो एक छोटा सा ट्रायंगल यहाँ पे बनता है ओ ए बी। ये ट्रायंगल के तीनों साइड्स क्या हैं, इक्वल है। अगर एक ट्रायंगल के तीनों साइड्स इक्वल है, यानी कि वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो हम यहां पे ये कहेंगे कि हमारा जो ट्रायंगल ओ ए बी बनता है, ये ट्रायंगल एक्चुअली कौन सा बनता है, ये ट्रायंगल एक्चुअली आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल बनता है। और अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बनता है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो ये वाला एंगल है, ये एंगल कितना आ गया, ये एंगल आपके पास 60 डिग्री आ गया। तो हम बोलेंगे कि हमारा जो एंगल ए ओ बी है ये कितना बनता है, ये हमारे पास 60 डिग्री बनता है। लगे हाथ इस डिग्री को किस में कन्वर्ट कर लो, रेडियन में कन्वर्ट कर लो। तो 60 डिग्री को अगर आप रेडियन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप पाई बाय 180 से डिवाइड मल्टीप्लाई करेंगे। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो रेडियन में जो एंगल है वो आपके पास पाई बाय थ्री आ चुका है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमने यहां से निकाल ली। चलो अब इस चीज को यहां पे जरा अप्लाई करते हैं। तो अभी के लिए हमारे पास क्या है, अभी के लिए हमारे पास जो है एक सर्कल आ चुका है। इस सर्कल में एक पॉइंट ओ है, यहां पे पॉइंट ए है, यहां पे पॉइंट बी है, है ना। और हमको इस लेंथ ऑफ आर्क, इस स्मॉल एल को करना है कैलकुलेट, और रेडियस हमारे पास 20 सेंटीमीटर है और हमारे पास जो एंगल आ चुका है वो पाई बाय थ्री आ चुका है। बहुत बढ़िया। चलो अब देखो जरा, तो बेसिकली हमारे पास जो थीटा है वो कितना है, वो पाई बाय थ्री है। हमारे पास जो लेंथ ऑफ आर्क है उसको तो निकालना है, और हमारे पास जो रेडियस है वो हमारे पास 20 सेंटीमीटर गिवन है। अगर आपको याद होगा फॉर्मूला, तो जो एल होता है वो आर इंटू थीटा के बराबर होता है, जानते हो, तो रख दो वैल्यूज। तो आर की जगह आप क्या रखोगे, आप पाई बाय थ्री रखोगे, और सॉरी आर की जगह तो 20 रखेंगे हम, आर की जगह हम यहाँ पे 20 रखेंगे, थीटा की जगह हम पाई बाय थ्री रखेंगे। इसको सॉल्व करेंगे तो लेंथ ऑफ आर्क जो है आ जाएगा 20 पाई अपॉन थ्री। क्या उसने पाई की कोई वैल्यू सजेस्ट की थी? नहीं की थी, तो हम अपने मन से रख सकते हैं, जैसे कि 3.14 रख देते हैं। तो यहाँ पे पाई की वैल्यू हम रख देंगे 3.14, तो पाई हो जाएगा 3.14 डिवाइडेड बाय 3। इसको आप फर्दर सॉल्व कर लीजिएगा, लेंथ ऑफ आर्क आपके सामने आ चुका है। मेन ये था कि एक तो ये फॉर्मूला आपको आना चाहिए, और दूसरी बात ये कि इस एंगल को कैलकुलेट करना आना चाहिए, और ऐसा पता के कि वो इक्विलेटरल ट्रायंगल फॉर्म होता है। इतना कर लोगे ना, क्वेश्चन बहुत आसान है, आसानी से आंसर आ जाएगा। बाकी इसको लिखने के बाद इसको जरूर लिखना और इसको हमेशा पॉइंट में कैलकुलेट करना, वरना हाफ मार्क्स जो है हमेशा आपके डिडक्ट होते हैं। चलिए, तो इस क्वेश्चन को करने के बाद हम बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल जो है हमारे पास कुछ ये है। तो अगले क्वेश्चन में हमें क्वेश्चन कहता है, if in two circle arc of same length subtend angle 60 degree and 75 degree at the centre, find the ratio of the radius. यानी कि यहां पे क्या है, यहां पे आपके पास दो सर्कल है, ठीक है, दो सर्कल गिवन है। मान लीजिए पहला सर्कल है, इस सर्कल में मान लो आर्क है आपके पास ए बी और ये आपके पास मान लीजिए सेंटर है, और इसका रेडियस मान लीजिए आर वन है, क्या है, आर वन है। तो एंगल जो सबस्टेंड हुआ है वो एंगल मान लीजिए सबस्टेंड हुआ है 60 डिग्री। अब यहीं पे आपके पास एक दूसरा सर्कल है, थोड़ा सा सर्कल बड़ा बना दो। ये जो बड़ा सर्कल है इसमें भी जो आर्क है, मान लो इसका नाम सी डी रख दोगे, लेकिन आर्क का लेंथ क्या है, सेम है। मान लो इधर आर्क का लेंथ अगर एल है तो इधर भी जो आर्क का लेंथ है वो भी कितना है, इधर भी आर्क का लेंथ सेम है। हाँ, लेकिन ये सर्कल थोड़ा सा बड़ा है इसीलिए रेडियस are to और are to बोल दिया, और जो एंगल है वो बेसिकली बनता है आपके पास 75 डिग्रीज। ये इंफॉर्मेशन आपको गिवन है। तो चलिए एक एक करके अपन क्या करते हैं, सबसे पहले मेरा तो मन ये है कि जो एंगल डिग्रीज में है उनको रेडियन में कन्वर्ट कर लेते हैं, क्योंकि जब भी सर्कल के सेंटर पे एंगल सबस्टेंड होता है तो डिग्री में ही कन्वर्जन यूजफुल होता है। तो अगर 60 डिग्री को आप रेडियन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहां पे आप बेसिकली पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई करोगे, तो आप सॉल्व करके निकालोगे कि ये तो पाई बाय थ्री रेडियन आ जाएगा। वहीं पे अगर आप 75 डिग्री को कन्वर्ट करना चाहते हैं तो वहां पे भी पाई बाय 180 का मल्टीप्लाई करोगे तो यहां पे 15 फाइव जा और ये 15 ट्वेल्व जा, तो आंसर जो है आपके पास 5 पाई बाय 12 आ जाएगा। मान लीजिए आप इसको थीटा वन बोल दीजिए और आप इसको थीटा टू बोल दीजिए, बस इतना आपने कर लिया ना। चलो इसके बाद क्या करते हैं, हम एक फॉर्मूला लगाते हैं। फॉर्मूला जो आप लगाएंगे आप वो लगाएंगे L is equal to R theta. क्या लगाएंगे फॉर्मूला? आप फॉर्मूला लगाएंगे L is equal to R theta. देखिए तो पहले इसको फर्स्ट वाले सर्कल पे लगाते हैं, तो फर्स्ट वाले सर्कल के अकॉर्डिंग L जो हो जाएगा R1 multiplied by theta one हो जाएगा, जबकि सेकंड वाले सर्कल के अकॉर्डिंग जो हमारा L होगा वो R2 multiplied by theta two हो जाएगा। अच्छा ये मालूम है ना, दोनों सर्कल जो हैं आपके उनमें लेंथ ऑफ आर्क सेम है, इसीलिए दोनों में मैंने स्मॉल एल स्मॉल एल लिया है। अब एक बात बताओ, दोनों का L H S L L है एल है, यानी कि जो आर एच एस वाला पार्ट है वो भी क्या होगा, इक्वल होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि R one into theta one जो है इक्वल होगा R two multiplied by theta two के। अच्छा आर वन की वैल्यू बताओ सर, आर वन का तो रेशियो निकालना है, थीटा वन की वैल्यू बताओ। थीटा वन की जो वैल्यू है आपके सामने निकाली है मैंने पाई बाय थ्री, तो थीटा वन की जगह पाई बाय थ्री रख देंगे। Are to आपको नहीं मालूम है, थीटा टू की वैल्यू क्या रखोगे, थीटा टू की वैल्यू आप रख दोगे फाइव पाई बाई ट्वेल्व, तो यहां पे थीटा टू की जगह डाल दोगे आप फाइव पाई बाई ट्वेल्व। अब इसको सॉल्व कर लो, पाई और पाई जो है आपस में कैंसिल हो गए, हो गए कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व हो गया, यानी कि आर वन की वैल्यू आ गई R two multiplied by five upon four. R two को नीचे ले आओ तो R one upon R two की जो वैल्यू आ गई वो आ चुकी है आपके पास फाइव अपॉन फोर। तो R one upon R two की वैल्यू निकाल ली आपने फाइव इज टू फोर। इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि R one is to R two की जो वैल्यू है वो एक्चुअली कितनी है, वो फाइव इज टू फोर आपके सामने है। तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन को क्या कर लिया, सॉल्व कर लिया, रेशियो निकाल लिए। फटाफट आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यहां पे आके आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो इस क्वेश्चन को खत्म करने के बाद हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल हमारे पास ये है।
तो क्वेश्चन कहता है find the angle in radian through which a pendulum swings if its length is 75 centimetre and the tip describes an arc of length 10 centimetre, 15 centimetre, 21 centimetre. देखिए क्वेश्चन बहुत सिंपल है कि मान लीजिए आपके पास एक पेंडुलम है, इस पेंडुलम का उन्होंने लेंथ दिया है, लेंथ कितना दिया है, लेंथ दिया है उन्होंने 75 सेंटीमीटर। बहुत अच्छी बात है। ये जो पेंडुलम स्विंग करता है, स्विंग कैसे करता है, कुछ इस तरीके से स्विंग करता है। अच्छा, कितना डिग्री बनाता है आपको वही निकालना है, तो आपको ये एंगल निकालना है। फर्स्ट केस में जो लेंथ आपको दी गई है वो अलग-अलग दी गई है अलग-अलग केस में, पर सिचुएशन कुछ इस तरीके से है, हम देख लेंगे। तो रेडियस हम समझ सकते हैं 75 होगा, इस तरफ भी रेडियस होगा वो भी कितना होगा, 75 होगा। तो फॉर्मूला तो हम समझ गए, और एंगल हमें निकालना है किसमें, रेडियन में। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखो जरा। तो अगर एंगल की वैल्यू आपको मालूम होती है वो होता है एल अपॉन आर. पढ़ा था आपने कि अगर आप सेंटर पे एंगल निकालना चाहते हैं रेडियन में तो बेसिकली आर्क लेंथ और रेडियस को क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए। अच्छा, आर्क लेंथ कितना आएगा इस केस में, तो आर्क लेंथ आपके पास 75 है और, अ, नहीं आर्क लेंथ नहीं है 75, रेडियस है आपके पास 75, तो नीचे तो आपका 75 पुट हो जाएगा। अब तीन केसेस हैं, तीनों केसेस में आर्क की लेंथ अलग-अलग है। अगर हम फर्स्ट केस में बात करें तो थीटा वन बोल दो, यहाँ पे आप ऊपर 10 पुट कर देंगे, इसको सॉल्व करोगे तो टेन अपॉन सेवेंटी फाइव, इसको फर्दर कैंसिल आउट करोगे तो आ जाएगा टू अपॉन फिफ्टीन, तो टू अपॉन फिफ्टीन रेडियंस बनेगा। अगर सेकंड वाले केस में बात करोगे तो वहां पे थीटा टू बोलोगे तो देखो सिर्फ आर्क की लेंथ चेंज होगी, बाकी सब सेम रहेगा। तो ऊपर 15 आ गया, नीचे 75 आ गया। सॉल्व करा आपने तो थीटा की वैल्यू जो होगी वन अपॉन फाइव होगी, तो यहाँ पे थीटा टू आ गया वन अपॉन फाइव रेडियन। और थर्ड केस में आप बात करेंगे थीटा थ्री बोलेंगे तो वहां पे आर्क लेंथ कितना हो जाएगा, इस बार 21 हो जाएगा। तो बस न्यूमरेटर चेंज होगा, twenty one upon seventy five cancel हो सकता है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव। तो यहां पे जो एंगल बना है वो आपके पास बना है सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव रेडियन। इस तरीके से आपने थीटा थ्री भी निकाल लिया। तो बस आपने थीटा वन भी निकाल लिया, आपने थीटा टू भी निकाल लिया और आपने थीटा थ्री भी निकाल लिया। तो इस टाइप के क्वेश्चन आप बड़े ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए, तो यहां पे जो exercise 3.1 है इसका क्वेश्चन नंबर 7 होता है खत्म, और इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी होती है खत्म। यानी कि इस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस कर लिया है आपके exercise 3.1 का सोल्यूशन। लास्ट में Magnet Brains की वेबसाइट के बारे में जान लीजिए, बहुत जरूरी है आपके एजुकेशन के लिए। देखिए आपको क्या करना है, आपको अपने गूगल क्रोम में टाइप करना है W W W dot magnet brains dot com. जैसे ही टाइप करोगे ये वेबसाइट खुलेगी। वेबसाइट खुलते ही सीबीएसई इंग्लिश वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना, क्लास 11th को सेलेक्ट करना और क्लास 11th आपके सामने आ जाएगा। मैथ्स पढ़ना है तो इसमें जाके वॉच नाउ पे क्लिक कर देना, मैथ्स के सारे लेक्चर्स आपके सामने होंगे। जिसके भी वीडियो देखनी है उस चैप्टर को क्लिक करना, उसका वीडियो आपके सामने प्ले हो जाएगा। And you all know that it is completely free of cost. इसीलिए आपको तीन काम जरूर करने हैं, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, जितना हो सके उतना ज्यादा वीडियो को शेयर करना है। बाकी कहीं पे कुछ भी डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन आपके सामने है, कमेंट जरूर कीजिएगा। So that's all for this video. पर यहां पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का बस एक पार्ट खत्म होता है जो था एंगल एंड आर्क लेंथ, या फिर कह लो मेजरमेंट ऑफ एंगल।
अब शुरू होता है आपके ट्रिग्नोमेट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, जो कि अगली वीडियो से आपको मिल जाएगा, जहां पे डिटेल डिस्कशन होगा आपके ट्रिग्नोमेट्री पे। तो that's all for this video. Stay tuned at Magnet Brains for further.